नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका Amco Education YouTube चैनल पर इस वीडियो में मैं आपको 10 Most Important GK के Questions करवाने वाला हूँ जिनके competitive exam में पूछे जाने के ज्यादा चांस है तो दोस्तों आप इस वीडियो को end तक देखते रहिए चलिए शुरू करते हैं आज का जो पहला question है दोस्तों वो ये है कि Alliance Air निमलिक्त में से किस के पूर्ण स्वामित्तव वाली company है A. Indian Airlines B. Sahara Airways C. Jet Airways D. Air India तो दोस्तों इसका सही अंसर है D. Air India जो Alliance Air है वे Air India के पूर्ण स्वामित्तव वाली company है ठीक है दोस्तों अब बात आती है ये Alliance Air क्या है Alliance Air Air इंडिया की कम किमत की एक वायू सेवा है ठीक है जो कि एक सब्ता के अंदर 357 उडाने भरती है इसकी स्टापना कब हुई थी दोस्तों अगर question ये आता है कि Alliance Air की स्टापना कब हुई थी तो 1996 में यानि कि 1996 के अंदर Alliance Air की स्टापना हुई थी जो Alliance Air company है दोस्तों उसका क्या नारा है उसका अगर नारा पूछा जाता है तो वो है connecting India ठीक है ये इसका नारा है Alliance Air का connecting India इसका मुखले कहां पर है दोस्तों Alliance Air का जो मुखले है वो दिल्ली के अंदर है तो ये हो गया हमारा पहला कोशन अब हम चलते हैं दोस्तों अपने दूसरे कोशन के तरफ और वो ये है कि नेजी छेतर में देश का पहला अंतुराष्ट्रिय हवाई अड़ा कहां निर्मान धीन है तो दोस्तों इसका सही अंसर है जो नेजी छेतर में देश का पहला अंतुराष्ट्रिय हवाई अड़ा कोशी में निर्मान धीन है देखे दोस्तों यहां पर नेजी छेतर में पूछा गया है तो वो कोशी के अंदर स्थित है नेक्स्ट कोशन देखे दोस्तों भारत की अंतराष्ट्रिय विमान सेवा है कौन सी है सहरा एर है इंडियन एर लाइन्स है एर इंडिया है या फिर अलाइन्स एर है तो दोस्तों इसका सैंसर है सी एर इंडिया भारत की अंतराष्ट्रिय विमान सेवा है कोशन अब इससे रिलेटेड क्या कोशन बन सकते हैं पूछा जा सकता कि एर इंडिया की स्तापना कब हुई तो एर इंडिया की जो स्तापना हुई थी वो 1932 में हुई थी 1932 के अंदर एर इंडिया की स्तापना हुई थी किसके रूप में हुई थी टाटा एरलाइन्स के रूप में जो एर इंडिया है उसकी स्तापना हुई थी इस कंपनी का क्या नारा है जो एर इंडिया कंपनी है उसका नारा क्या है जैसे की अलाइन्स एर का नारा था कनेक्टिंग इंडिया तो दोस्तों इसका दो नारे है इस कंपनी के एक तो है पर है इसका मुखहले है मुंबई के अंदर महराश्च्टर में ठीक है उसका जो अलाइस एर था उसका मुखहले मुंबई के अंदर महराश्चर में है नेच्ट कोशन देखि दोस्तों आज की वीडियो का फॉर्थ कोशन है कि ग्रांड ट्रंक रोड किस ने बनवाई एकबर ने बी जहंगेर ने सीच सहंजा ने डी सिर्शासुरी ने तो दोस्तों आपको पता होगा जो ग्रांड ट्रंक रोड थे वो सिर्शासुरी ने बनवाया था ठीक है ये कहां से कहां तक है इसके बारे में जो ग्रांड ट्रंक र शामराज्य के दोरान अस्तितों में आया था अगर हम इसके विस्तार की बात करें तो ये पच्ची सो किलोमेटर यानि कि धाई हजार किलोमेटर इसका विस्तार है अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट कोशन के तरफ और वो ये है कि सवरणिम चत्रभूज परियोजना किस परिवहन से सम्बंदित है नेक्स्ट कोशन देखिए कि पूरो पस्चिम ये उत्तर दक्सिन एक्स्प्रेस राजमारग एक दूसरे को काटते हैं यानि कि कहां पर काटते हैं गवालियर में काटते हैं सागर में या फिर बोपाल में या फिर जहासी में तो दोस्तों इसका स यह अंसर है दोस्तों डी जासी में जासी के अंदर जो यह पूरो पश्टी में उत्र दक्सिन एक्स्प्रेस राजमारक है यह एक दूसरे को काटते हैं नेक्स्ट कोशन देखिए कि राजमारक शंक्या 7 यानि कि NH7 कितने राज़ों से होकर गुजरती है या गुजरता है च्यार पांच है साथ तो दोस्तों इसका सेयन सरच 6 जो NH7 है नेसरल हाईवी 7 है वो 6 राज़ों से होकर गुजरता है कौन कौन से राज़ों है उनका क्यान क ये गुजरता है ये कहां से कहां तक है दोस्तों ये वाराना से लेकर कन्या कुमारी तक जो वाराना से यूपी के अंदर है वहां से लेकर कन्या कुमारी तक एनच शेवन है और ये भारत का सबसे बड़ा महामारक भी है अगर सबसे बड़ा महामारक उचा जाता है तो एनच ही है ठीक दोस्तों अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट कोशन की तरफ और वो यह है कि निमलिक्त में से कौन उर्जा के गैर प्रमप्रागत स्क्रोथ की स्रेणी में आता है जो यह च्यार उप्षन दिये गई है कोईला बायो गैस प्राकरते गैस और पैट्रोलियम इन में से क कौन उर्जा का प्रमप्रागत स्क्रोथ नहीं है ठीक है ए प्राकरति गैस भी घनीज तेल सी भूताप्य उर्जा डी कोईला तो दोस्तों इसका सही अंसर है सी भूताप्य उर्जा वो उर्जा का प्रमप्रागत स्क्रोथ नहीं है नेक्स्ट कोशन देखिए आज की वीड जो सोरूर्जा है उससे सबसे कम वायो परदोसन होता है तो आज की वीडियो में मैंने आपको 10 most important GKK questions करवाए इन में से ही आपको competitive exam में questions पूछे जा सकते हैं तो दोस्तों ये वीडियो को कैसे लिगे comment करके जरूर बताना है अगर पसंद आई हो तो लाइक जरूर करना है और ऐसे ही GKs related वीडियो पाने के लिए MQEducation चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें धन्यवाद दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टोपे के साथ